श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। हर हर महादेव। महाराष्ट्र के जलगांव जिला के चालीसगांव में गुरुजी पंडित प्रदीप मिश्रा जी द्वारा प्रभु श्री राम शिव महापुराण कथा शुरू हो गई है। आज 17 जनवरी 2024 दूसरे दिन की कथा पूर्ण हो चुकी है। ये पाँच दिवसीय शिव महापुराण कथा है जो कि 16 जनवरी से 20 जनवरी तक आस्था चैनल यूट्यूब के माध्यम से आप देख सकते हैं। आज की कथा बहुत ही रोचक जानकारियों से भरपूर थी। आज की कथा में गुरुजी ने पांच बिल्कुल नए उपायों की जानकारियां दिए हैं। अब इस उपायों को कब करना है, कैसे करना है, हम आपको वीडियो के माध्यम से समझाने का कोशिश करेंगे। ये उपाय आप शीघ्र विवाह, मंगल विवाह, साथ ही अपने बच्चों के लिए कर सकते हैं जी, और जीवन में कष्टों को दूर करने के लिए भी आप कर सकते हैं। तो आज की कथा में गुरुजी ने बताए हैं बिल्कुल नए उपाय की जानकारी गुरुजी ने दिए हैं। 17 जनवरी प्रभु श्री राम शिव महापुराण कथा में गुरुजी ने कुल 16 उपाय पत्र उपयोगी सहित जानकारियाँ दिए हैं। सभी की जानकारी आपको इसी छोटी सी वीडियो के माध्यम से प्राप्त होने वाली है। अगर किसी कारणवश आज की कथा आप नहीं सुन पाए हैं तो पूरी कथा का रस तत्व आपको इस छोटे से वीडियो के माध्यम से प्राप्त होने वाली है। तो बढ़ते हैं आज की कथा की पहली जानकारी की ओर। कथा प्रारंभ होते ही गुरुजी ने कहा, अपनी आंखों में आंसू भर के कभी महादेव के पास मत जाओ। कितना भी दुख हो, कितना भी कष्ट हो, कितनी ही समस्या क्यों ना हो, तुम क्या सोचते हो कि महादेव तुम्हारी आंखों में आंसू देखकर जल्दी सुनेंगे? ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। महादेव तुम्हारे आंखों में आंसू देखकर तुम्हारी नहीं सुनते, बल्कि भगवान का एक नियम है कि तुम कहीं पर भी बैठकर दिल से उसे पुकार लो तो तुम्हें आंसू बहाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, तो वो तुरंत उसी समय प्रकट हो जाएंगे। और जिन लोगों की भक्ति इतनी प्रबल हो जाती है, भगवान के प्रति विश्वास इतना दृढ़ हो जाता है कि जब तो भगवान के सामने आते तो वो कुछ नहीं कहते और उनके आंसू समझ लेते हैं, समझ जाते हैं। तो बढ़ते हैं आज की कथा की अगली जानकारी की ओर। जलगांव के क, की कथा में एक बालिका ने प्रश्न किया कि प्रेम करना अच्छा होता है कि बुरा होता है? तो गुरुजी ने कहा, आप जो कहो हाँ या ना, पर हम अपनी भाषा में कहेंगे कि प्रेम करना अच्छा होता है, पर ऐसा नहीं करना कि शरीर के तैंतीस टुकड़े काट कर अटैची में भरा जाए। पिता का प्रेम अच्छा होता है, माँ का प्रेम अच्छा होता है, भाई बहन का प्रेम अच्छा होता है, राधा कृष्ण का प्रेम सर्वोपरि होता है, अच्छा होता है। बढ़ते हैं आज की कथा की अगली जानकारी की ओर। हिंदू राष्ट्र बढ़ाने से पहले हमें हमारे परिवार को एक रहने की आवश्यकता है। कोई किसी का आदर करने को तैयार नहीं, कोई किसी का सम्मान करने को तैयार नहीं है, कोई कहीं भाग रहा है तो कोई कहीं भाग रहा है, मिलकर नहीं चल रहे हैं। तो ऐसे में आपको एक प्रयास करना है, सप्ताह में एक दिन पूरे परिवार को, सभी लोगों को, छोटे बड़े बच्चों को, सभी को साथ में बिठाकर भोजन कराना चाहिए और कभी किसी का मुंह नहीं फूलना चाहिए। इस बात का ध्यान रखता है। तो बढ़ते आज की कथा की अगली जानकारी की ओर। हमने आपसे पहले भी कहा है, गुरुजी ने कहा कथा के बीच में उठकर मत जाओ, कथा पूर्ण होने के बाद कर्पूर गौरम के बाद कथा पंडाल की रज लगाते हुए जाओ। ना जाने कितने रोग आपसे दूर हो जाते हैं। आपका विश्वास नहीं, आपको विश्वास नहीं तो आप गीता प्रेस की शिव महापुराण कथा लेकर आओ, उसमें विद्येश्वर संहिता में लिखा हुआ है, भोलेनाथ माता पार्वती से कहती हैं, तुम तुमरुका जी के चंचुला देवी से कहते हैं, देव वेद व्यास जी अपने भक्तों से कहते हैं, जहाँ विश्व शिव महापुराण की कथा होती है वो भूमि भूमि नहीं होती है, वो सत्रह ज्योतिर्लिंग, सारे तीर्थ और कैलाश पर्वत उतने दिन वहाँ निवास करते हैं। तो बढ़ते हैं आज की कथा की अगली जानकारी की ओर। गुरुजी ने कहा दो के चरण हमेशा दबाने चाहिए, एक अपनी सास के, दूसरा अपने पति के। आप अपने पति और सास के पांव जरूर दबाया करें, प्रणाम किया करें। भले आप गुरुजन के चरण मत छुओ, मत दबाओ। बढ़ते हैं आज की कथा की अगली जानकारी की ओर। कथा 27 जनवरी से वनीय वदमल जिले में होने वाली है। ये महाराष्ट्र में होने वाली अगली कथा है। ये सात दिवसीय शिव महापुराण कथा रहेगी। तो बढ़ते हैं आज की कथा की अगली जानकारी की ओर। गुरुजी ने कहा कई लोग कहते हैं कि कई लोग कहते हैं कि कहाँ पर लिखा हुआ है कि शिवलिंग पर चढ़ा हुआ जल पीना चाहिए, आचमन करना चाहिए, शिवलिंग पर चढ़ा हुआ बेलपत्र को खाना चाहिए। तो इस पर गुरुजी ने कहा है, हम आपको कहते हैं कि शिव महापुराण कथा की उमाखंड पढ़ना, उसमें लिखा हुआ है माता पार्वती एक बेलपत्र का पत्ता खाकर जीवित रहती हैं। उस पत्ते का बल इतना होता है कि माता पार्वती के पूरे शरीर में ऊर्जा हो जाती है। तो बढ़ते हैं आज की कथा की अगली जानकारी की ओर। कई लोग को आपने देखा होगा वो जल चढ़ाने के बाद शिवलिंग के जलाधारी भाग, जलाधारी वाले भाग जहाँ पे गणेश जी का स्थान होता है, कार्तिकेय जी का स्थान होता है, उसको दबाते हैं। तो जैसे चरणों को दबाया जाता है उसका क्या महत्व होता है, तीन जगह स्पर्श करने का महत्व क्या होता है, गणेश और कार्तिकेय के स्थान पर स्पर्श करना।
माता अशोक सुंदरी के स्थान पर स्पर्श करना, जलाधारी के गोलकटी भाग में स्पर्श करना। अब इससे संबंधित उपाय आगे की जानकारी में स्वर्ण कीजिएगा। इन सभी के स्पर्श की जानकारी गुरुजी ने बहुत ही अच्छी तरीके से समझाए हैं, आप ध्यान से सुनिएगा। तो बढ़ते हैं आज की कथा की अगली जानकारी की ओर। डॉक्टर ने कह दिया, तुम्हारे गर्भ में जो बच्चा है उसके हार्ट में छेद है, उसकी धड़कन नहीं आई हुई है या मानसिक स्थिति सही नहीं है, कोई भी दिक्कत है, रूप से विक, मानसिक रूप से विकलांग है, लग रहा है सोनोग्राफी के बाद डॉक्टर अगर बच्चे को सही नहीं बता रहे हैं तो आपको शिवलिंग पर जल चढ़ाना है और जल चढ़ाने के बाद गणेश जी और कार्तिकेय जी के स्थान पर पाँच या सात बार आपको दबाना है। उनका स्पर्श करते हुए चरण जैसे आपको दबाना है और उस हाथ को जिससे अपने दबाया है उसका स्पर्श आपको अपने पेट में कर लेना है, अपने उदर में कर लेना है और श्री शिवाय नमस्तुभ्यम या महामृत्युंजय मंत्र का स्मरण कर लेना है। पंद्रह दिन बाद फिर से जांच कराने जाइए, डॉक्टर कहेगा आपका बच्चा स्वस्थ है, कोई दिक्कत नहीं है। सिर्फ आपको यही करना है कि जैसे आप जल चढ़ाते वैसे ही जल चढ़ा देना है और उसके बाद जलाधारी के जो बीच दोनों साइड होती है, बगल वाली जो दोनों साइड होती है, कार्तिकेय जी और गणेश जी के जो स्थान होता है, दोनों साइड आपको अपने दोनों हाथों से दबाना है। उसके बाद अपने पेट पर हाथ फेर देना है। बढ़ते हैं आज की कथा की अगली जानकारी की ओर। एक और उपाय गुरुजी ने बताए, अशोक सुंदरी माता के स्थान पर स्पर्श से संबंधित उपाय। अशोक सुंदरी माता के स्थान पर स्पर्श करते हैं तो <clears throat> उसका क्या प्रयोग किया जाता है। ऐसा लड़का या लड़की जिसका उम्र तीस साल हो गई हो, पैंतीस साल हो गई हो, विवाह नहीं हो रहा है, चालीस वर्ष भी हो गई हो, विवाह नहीं हो रहा है, कोई मंगल बोल रहा है तो कोई कुछ बोल रहा है, तो आपको उस लड़का या लड़की से शिव, शिवलिंग पर जल अर्पित करना है, जल अर्पित करवाना है। जल चढ़ाने के बाद आपको बेलपत्र को आपको माता अशोक सुंदरी के स्थान पर स्पर्श करना है और माता अशोक सुंदरी के स्थान पर बेलपत्र को स्पर्श कराकर वो बेलपत्र को आपको शिवलिंग के ऊपर अर्पित कर देना है। बेलपत्र की डंडी जलाधारी की ओर करते हुए अर्पित करें। इसके बाद माता अशोक सुंदरी के स्थान पर स्पर्श कराते हुए श्री शिवाय नमस्तुभ्यम बोलते हुए अपने मन की बात महादेव से बोल देना है।
विनती कर लेना है, बस आपको इतना ही करना है। तीन से चार महीने में संबंध पक्का हो जाएगा, ये निश्चितता है। बढ़ते हैं आज की कथा की अगली जानकारी की ओर। शिवलिंग से कटी भाग से संबंधित उपाय। अगर किसी का एक्सीडेंट हो गया है, हार्ट की बीमारी हो गई है, बाईपास का बोल दिया है, वो शिवलिंग तक चल के नहीं आ रहा है, शिव मंदिर तक चल के भी नहीं आ पा रहा है, तो आपको उस व्यक्ति का नाम और गोत्र बोलते हुए शिवलिंग का जो कटी भाग है, माता पार्वती का जो हस्त कमल होता है, वहाँ पर आपको स्पर्श करना है। वहाँ पर आपको दोनों हाथों से दबाना है और श्री शिवाय नमस्तुभ्यम बोलते हुए उस व्यक्ति का नाम और गोत्र बोलते हुए उसके लिए बाबा से कामना करना है। तो आपको एक से दो घंटे में जवाब वो व्यक्ति ठीक होना शुरू हो जाएगा। तो बढ़ते हैं आज की कथा की अगली जानकारी को। और बच्चा मानसिक विकलांग है, बच्चा का हाथ पांव में तकलीफ है, बच्चे का विकास नहीं तर, ठीक तरीके से विकास नहीं हो पा रहा है, बच्चे के मुंह से लार टपकता है, तो आप उस बच्चे से कहें शिवलिंग से जल, शिवलिंग पे जल चढ़ाने को के बाद गणेश और कार्तिकेय भगवान का जहाँ स्थान है वहाँ पर आपको जलाधारी में स्पर्श करते हुए आना है। ऐसा लगातार दो से तीन महीने से में बच्चे में विकास देखने को मिलेगा। जो भी उसमें शारीरिक कमियां हैं या मानसिक रूप से कमियां हैं, उसमें आपको सुधार देखने को मिलेगा। आज की कथा में गुरुजी ने बहुत ही रोचक जानकारियां दिए हैं। आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर कीजिए ताकि उन्हें भी इसका लाभ हो सके। आज के इस उपायों से जुड़े मन में कोई सवाल है, कोई क्वेश्चन है, तो आप कमेंट बॉक्स के जरिए पूछ सकते हैं। आज की वीडियो अगर थोड़ा सा भी उपयोगी लगा हो तो श्री शिवाय नमस्तुभ्यम या ओम नमः शिवाय कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। हर हर महादेव, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।